हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? ओके, कैसा चल रहा है पढ़ाई? सबका बढ़िया चल रहा है? So everyone, my name is Sanjeev Pandey, स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। Okay, so we have started the topic. हम लोग ने Motion in a Plane का टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है। हम लोग ने बहुत सारी टॉपिक उसमें देख लिए हैं, ऑलरेडी हमारे पास वीडियो अवेलेबल है। अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो देखिए, उसके बाद यहां पे जंप कीजिए, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट यहां पे जंप करेंगे तो ऑब्वियसली है आपको कुछ भी समझ में आने वाला नहीं, सारा टप्पा खाएगा, बाउंसर जाएगा। Okay, so in last lecture we have started the topic is nothing but circular motion. Okay, again मैं बता देता हूं, सर्कुलर मोशन का जो टॉपिक है वो ट्वेल्थ में डिटेल में टॉपिक है और वो चीजें हमको डिटेल में पढ़नी है। बट यहां पे हम लोग ने थोड़ा सा सर्कुलर मोशन स्टार्ट किया था, बेसिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन हम लोग ने इसके पहले वाले वीडियो में देख लिया है, like what is circular motion, what is angular displacement, angular velocity, ये बेसिक चीजें हम लोग ने देख लिया है। यहां पे हम लोग बात करने वाले हैं that is nothing but expression for centripetal acceleration. Okay, like मैंने तुमको बताया था जब कभी भी सर्कुलर मोशन होगा तो हमेशा एक कंपलसरी एक्सेलरेशन एक्ट होगा। ओके, याद रखना, अगर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन होगा तो भी एक कंपलसरी एक्सेलरेशन आएगा। बहुत लोग के दिमाग में ऐसा आ जाता है कि सर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन आएगा मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट, और अगर वेलोसिटी कांस्टेंट तो इसका मतलब एक्सेलरेशन कांस्टेंट, हाँ या ना? बट एक्सेलरेशन यहां पे कांस्टेंट नहीं रहता, याद रखना। ओके, यहां पे जीरो एक्सेलरेशन नहीं रहेगा। ओके, यहां पे भले वेलोसिटी कांस्टेंट है बट जीरो एक्सेलरेशन नहीं लेने वाला है, क्योंकि वेलोसिटी का जो डायरेक्शन है दैट इज चेंजिंग, वेलोसिटी का जो डायरेक्शन है दैट इज चेंजिंग। अब वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो ऑब्वियसली एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा, जीरो एक्सेलरेशन यहां पे नहीं होगा, ये दिमाग में डाल लेना, जीरो एक्सेलरेशन यहां पे नहीं मिलने वाला है। ओके, तो सेंट्रीपिटल ऐसा एक्सेलरेशन है जो क्या करता है, मोशन का डायरेक्शन चेंज करने के लिए हेल्प करता है। ओके, अब इसका एक्सप्रेशन देखने वाले हैं जो कि हम लोग ने ऑलरेडी देखा है। ओके, ऑलरेडी अगर हम छोटे इसमें जाएंगे तो हम लोग सिर्फ फॉर्मूला देखा है, and that formula is nothing but a is equals to v square by r, ये फॉर्मूला देखा है हम लोग ने। Okay, this is nothing but acceleration of centripetal. Okay, ये सेंट्रीपिटल का एक्सेलरेशन है। सो, कैसे निकालेंगे हम लोग, यूज करेंगे इसके लिए, यहां पे देख लो, मान लो कि एक पार्टिकल है, पार्टिकल पी पे है और उसने यहां से स्टार्ट किया था और पी पे चला गया, मतलब उसने कुछ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट किया दैट इज थीटा, यहां पे कुछ उसने एंगुलर डिस्प्लेसमेंट किया that is theta, and r is nothing but a position vector, r is nothing but a position vector. तो अगर इसका कोऑर्डिनेट मैं मान लूं x कॉमा y है, मान लो इसका कोऑर्डिनेट है x कॉमा y, मान लो, जस्ट इमेजिन, तो can I write the position vector of the particle, the position vector, the position vector of a particle क्या हो जाएगा, देखो जरा ध्यान से, That is R bar बराबर हो जाएगा, पोजीशन वेक्टर कैसे लिखते हैं, अब वापस अगर अभी तक पोजीशन वेक्टर लिखने नहीं आया है तो पीछे जाओ। ओके, स्केलर एंड वेक्टर हम लोग ने पूरा का पूरा सेकंड चैप्टर जो है मैथमेटिकल मेथड वो हम लोग ने कवर किया हुआ है। ओके, सो पीछे जाओ, पहले वो वाला वीडियो देखो, फिर यहां पे डायरेक्टली जंप करो। सो आर बार कैसे लिख सकते हैं हम लोग, X I cap plus Y J cap, हाँ या ना। This is nothing but a position vector of this particle. Okay, अब यहां पे देखो जरा x, what is x, x क्या है जरा देखो। सो कहना राइट, जो x axis है वो मेरा r cos component हो जाएगा। मैंने बताया ये अगर मेरा r vector है तो जिसके साथ थीटा अटैच है that component become cos, और जिसके साथ थीटा अटैच नहीं है that component become sin। तो ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा r cos और ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा r sin theta, हाँ या ना। अब जरा देखो, क्या मैं लिख सकता हूं x की जगह r cos theta, क्या मैं लिख सकता हूं y के जगह r sin theta? यहां पे सब्स्टिट्यूट कर दो, क्या मिलेगा, तो मेरे को मिलेगा r vector is equals to x के जगह क्या आ जाएगा, x के जगह आ जाएगा r cos theta और यहां पे क्या आ जाएगा i cap, हाँ या ना, प्लस y के जगह क्या आ जाएगा, देखो जरा y के जगह आ जाएगा r sin theta, r sin theta j cap, हाँ या ना। This is nothing but a position vector, ये पोजीशन वेक्टर है। अब यहां पे थीटा को रिप्लेस करने की कोशिश करते हैं, थीटा के जगह हम लोग टाइम लाने की कोशिश करते हैं। उसके लिए हम लोग को एक डेफिनेशन याद करना पड़ेगा, डेफिनेशन ऑफ एंगुलर वेलोसिटी। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग ने डिस्कस किया हुआ है। तो what is angular velocity, what is angular velocity, we know that हम लोग ने क्या डिस्कस किया है, that is omega is equals to theta by time, nothing but angular displacement by time. Angular velocity क्या होता है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। तो यहां से थीटा क्या मिल जाएगा, देखो जरा, थीटा मेरे को मिल जाएगा omega into t, that is angular velocity into time, angular velocity into time. अब ये थीटा उठाओ और उठा के यहां पे चिपका दो, सिंपली यहां पे चिपका दो, देखो क्या मिलेगा। सो आर वेक्टर बराबर हो जाएगा आर कॉस थीटा के जगह क्या आ जाएगा, थीटा के जगह आ जाएगा ओमेगा टी, हाँ या ना, प्लस आर यहां पे क्या आ जाएगा, साइन थीटा के जगह sine omega t into j cap और यहां पे into i cap. This is nothing but a position vector. ये मेरा आर आ गया। आर क्या है, r is nothing but a distance. अगर मैं आर को डिफरेंशिएट करूंगा टाइम के साथ तो डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम क्या होता है, distance divide by time is nothing but a velocity. तो इसको डिफरेंशिएट कर दो, देखो जरा इसको डिफरेंशिएट करने पे क्या मिलेगा, differentiate with respect to time. भाई टाइम के साथ इसको डिफरेंशिएट कर दो, इन सिंपल लैंग्वेज टाइम के साथ इसको डिवाइड कर दो। तो इसको अगर मैं डिफरेंशिएट करने जाऊं टाइम के साथ तो क्या ही मिलेगा, मेरे को मिल जाएगा velocity, that is dr by dt, है ना, that is dr by dt, yes और नो? ओके क्लियर। अब यहां पर डिफरेंशिएट करेंगे, क्या ही मिलेगा जरा बताओ तो। आर तो कांस्टेंट है, देखो हाँ या ना, रेडियस पूरे सर्कुलर मोशन में कहीं पे भी चेंज होने वाला है क्या? ऐसा है क्या पी पे रेडियस 20 रहेगा और आगे जाके 25 हो जाएगा? ऐसा कहीं है क्या रेडियस चेंज हो जाता है सर्कुलर मोशन में? नहीं होता है ना, रेडियस तो कांस्टेंट है। अब रेडियस कांस्टेंट है तो बाहर नहीं आ जाएगा, तो रेडियस बाहर आ गया। What is differentiation of cos omega t? फटाक से कमेंट करो, वीडियो पॉज करो, कमेंट करो कॉस ओमेगा टी, और नहीं आया तो ये वीडियो बंद करो पहले, और इसके पहले वाला वीडियो देखो जहां पे हम लोग ने इंटीग्रेशन और डेरिवेटिव टॉपिक लिया हुआ है, वहां पे देखो पहले, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मैंने उसी टाइम ही बता दिया था कि अगर फिजिक्स पढ़ना है तो कैलकुलस पढ़ना है, अगर कैलकुलस नहीं आ रहा है तो फिर समझो फिजिक्स आगे जाके बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है तुम लोग के लिए। तो अगर यहां पे अभी तक डिफरेंशिएशन नहीं पता, अगर इंटीग्रेशन नहीं पता, तो यहां पे वीडियो बंद करो, इसके पहले वाला वीडियो ऑलरेडी हम लोग ने अपलोड किया हुआ है इंटीग्रेशन और डेरिवेटिव का, वो वीडियो देखो, वो समझो और फिर यहां से फटाक से जंप करो यहां पे। चलो सो इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा, कॉस ओमेगा टी को डिफरेंशिएट करेंगे तो that become minus, yes और नो, that become minus, तो यहां पे आ जाएगा माइनस साइन ओमेगा टी, और ओमेगा टी को चेन रूल लगाएंगे, वापस डिफरेंशिएट करेंगे तो एक और ओमेगा बचेगा, okay, into I cap plus, अब यहां पे डिफरेंशिएट करो, यहां पे डिफरेंशिएट करोगे तो क्या मिलेगा देखो जरा, आर बाहर आ जाएगा एज it is, sign का डिफरेंशिएशन कॉस ओमेगा टी, हाँ या ना, into omega again, omega t को डिफरेंशिएट करोगे ओमेगा बच जाएगा, इनटू जे कैप, बराबर। अब देखो कुछ कॉमन आ रहा है, आर और ओमेगा कॉमन है दोनों में, तो आर और ओमेगा कॉमन ले लो, तो आर ओमेगा कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा यहां बचेगा minus sine omega t i cap plus cos omega t j cap, है ना, आर और ओमेगा कॉमन आ गया, समझा, यस और नो? ओके, अब क्या करेंगे, ये आ गया मेरे को वेलोसिटी, अब इसी को डिफरेंशिएट कर दो, वापस वेलोसिटी को डिफरेंशिएट कर दो टाइम के साथ, क्या ही मिलेगा, एक्सेलरेशन, हाँ या ना भाई। अगर मैं वेलोसिटी को टाइम से डिवाइड कर दूं तो क्या ही मिलने वाला है मेरे को, एक्सेलरेशन मिलने वाला है और कुछ नहीं। तो यहां पे हम लोग एक्सेलरेशन निकालेंगे, कैसे निकालेंगे भाई, डिफरेंशिएट कर दो इसको, इसको डिफरेंशिएट करेगा क्या मिलेगा देखो जरा, सो इसको थोड़ी देर के लिए ऊपर कर देते हैं, चलो डिफरेंशिएट करते हैं इसको, देखो क्या मिलेगा, डिफरेंशिएट करेंगे तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन हो जाएगा dv by dt which is equal to, इसको डिफरेंशिएट करो, देखो आर ओमेगा बाहर आ जाएगा, आर ओमेगा बाहर आ गया, अंदर इसको डिफरेंशिएट करो, तुम लोग बताओगे, तुम लोग मेरी मदद करोगे, तो क्या आएगा डिफरेंशिएट करने के बाद जरा सोचो तो, देखो जरा फटाक से, साइन ओमेगा टी है, साइन का डिफरेंशिएशन क्या होता है कॉस, तो minus cos omega t into chain rule लगाओगे तो एक ओमेगा बाहर आ जाएगा वापस, into omega t into i cap as it is plus cos का डिफरेंशिएशन क्या होता है माइनस साइन, तो जब माइनस साइन होता है तो ये प्लस डालो ही मत ना, यहां पे सीधा माइनस डालो, minus sine omega t into omega t को वापस चेन रूल लगा के डिफरेंशिएट करोगे क्या मिलेगा, ओमेगा मिलेगा, हाँ या ना, इंटू J cap, हाँ या ना, समझा? अब क्या करो, देखो दोनों जगह माइनस कॉमन दिख रहा है, अब, अब माइनस कॉमन ले लो और दोनों जगह देखो ओमेगा कॉमन दिख रहा है, ओमेगा कॉमन ले लो जरा, क्या मिलेगा देखो जरा, माइनस कॉमन ले लिया, आर वैसी है, एक ओमेगा ऑलरेडी था, एक ओमेगा और आ जाएगा तो दैट बिकम ओमेगा स्क्वायर। अंदर क्या बच रहा है देखो जरा, cos omega t i cap plus sine omega t j cap, है ना, पक्का? अब देखो जरा, ये कहीं देखा हुआ लग रहा है, ये ऑलरेडी कहीं देखा हुआ लग रहा है, ध्यान से देखो जरा सा, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, यहां पे देखो, देखो यहां पे है, आर को ध्यान से देखो, आर क्या है, R cos omega t i cap plus R sine omega t, यहां पे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? अब यहां पे आर की कमी है तो ये जो आर दिख रहा है, ये आर को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, जैसे ही आर को अंदर मल्टीप्लाई कर दोगे क्या मिलेगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर, आर को अंदर मल्टीप्लाई करो, आर को अंदर मल्टीप्लाई करोगे क्या मिलेगा, that is R cos omega t i cap plus sine omega t j cap, हाँ या ना? और यहां पे आर आ जाएगा मल्टीप्लाई, दोनों साथ मल्टीप्लाई होगा ना। अब ये क्या बन गया तुम्हारा, यही तो तुम्हारा पोजीशन वेक्टर है, ध्यान से देखो, जस्ट कंपेयर करो, ये देखो ये तुम्हारा, यही तो है तुम्हारा पोजीशन वेक्टर, ये ये और पूरा पूरा ये सेम है, देखो जरा पूरा का पूरा डिक्टो सेम है। मतलब क्या ही करना है मेरे को, ये पूरे के जगह क्या लिख देना है, खाली आर लिख देना है ना, पूरे के जगह क्या ही लिख देना है, आर लिख देना है। लिख दो जरा, देखो क्या मिलेगा, आर लिख दो जरा, क्या मिलेगा देखो जरा। सो क्या हो जाएगा, A is equals to minus omega square R, and this is nothing but your centripetal acceleration. This is nothing but your centripetal acceleration. ये है तुम्हारा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। क्लियर, समझ में आया? अब इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं, मेरे को, मैंने तुमको बताया था v is equals to r omega, यहां पे मेरे पास एक रिलेशन है v is equals to r omega, यहां से देखो ओमेगा उठा, ओमेगा क्या मिलेगा, ओमेगा तुमको मिलेगा that is v by r, omega क्या मिलने वाला है v by are, और ये ओमेगा को यहां पे चिपका दो, क्या मिलेगा देखो जरा, ओमेगा को चिपका दोगे तो a is equals to minus v square by r. अब ये नेगेटिव साइन क्यों आ रहा है, नेगेटिव साइन क्यों आ रहा है जरा बताओ तो, कौन बताएगा नेगेटिव साइन क्यों आ रहा है? क्योंकि यहां पे एक्सेलरेशन और रेडियस वेक्टर अलग-अलग डायरेक्शन में, मैंने बताया था रेडियस वेक्टर हमेशा आउटवर्ड काम करता है और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हमेशा इनवर्ड टुवर्ड्स द सेंटर काम करता है। ओके, तो अपोजिट डायरेक्शन हो रहे हैं इसीलिए माइनस साइन आ रहा है। ये माइनस साइन सिर्फ डायरेक्शन बता रहा है। जब तुम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो तुम लोग ये माइनस साइन को अवॉइड कर दोगे तो भी चलेगा। ओके, हम लोग सिर्फ उस टाइम पे मैग्नीट्यूड की बात करेंगे। समझ में आ रहा है सबको? पक्का? आगे बढ़े, देखो इसके ऊपर ही बहुत आगे एप्लीकेशन है। नेक्स्ट।
Next is dynamics in circular motion. Okay, dynamics मतलब क्या? फोर्स। ओके, हम लोग फोर्सेस के बारे में बात करेंगे। तो सर, जब सर्कुलर मोशन की बात आती है तो ऑलरेडी तुम लोग थोड़ा आ, हंस रहे हो ना मन में कि अरे ये तो सुना हुआ है, अरे ये तो देखा है, अरे ये तो पता है। Very good. Okay, so centripetal force और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ये दोनों फोर्स हमको पता है और ये दोनों फोर्स हमारे दिमाग में बैठा हुआ है, दोनों के दोनों फोर्स हमारे दिमाग में बैठे हुए हैं। ओके, बस थोड़े से इनकम्प्लीट बैठे हुए हैं। अब यहां पे हम लोग कंप्लीट सीखेंगे। ओके, यहां पे भी एक्चुअल में कंप्लीट नहीं सीखेंगे क्योंकि ऑलरेडी मैंने तुमको बताया हुआ है ट्वेल्थ में टॉपिक है। ओके, बहुत बड़ा चैप्टर है ट्वेल्थ में, तो वहां पे बहुत डिटेल में सीखेंगे। यहां पे बेसिक चीजें समझ लेते हैं। तो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है? ऐसा फोर्स भाई जो अंदर की तरफ लगे, during the during the circular motion towards centre की तरफ लगने वाला जो फोर्स है that is called centripetal force. Simple सा डेफिनेशन है। अगर लिखना चाहो तो क्या लिखूंगा? The net the net force acting towards the center, center of circular motion, towards the center. Okay, clear भाई? सारे के सारे फोर्स अंदर की तरफ जब लगेंगे, मान लो ये सर्कुलर मोशन हो रहा है, यहां पे पार्टिकल है, ये ऐसा गोला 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 घूम रहा है। अब इसके अंदर ये जो अंदर की तरफ जो फोर्स लग रहा है that is called centripetal force. Okay, अब हमारे मन में एक अलग सा एक मिसकंसेप्शन है कि सेंट्रीपिटल फोर्स कोई फोर्स है, कोई अलग से फोर्स है। ना ना ना, ये कोई अलग फोर्स नहीं है। ओके, ये ये लाइक uh, कोई भी ऐसा फोर्स जो अंदर की तरफ फोर्स लगा रहा है उसको सेंट्रीपिटल बोल दो। ओके, मान लो कि तुम लोग ने बचपन में किया रहेगा, धागे पे पत्थर बांध के ऐसा ऐसा घुमाया रहेगा, यस और नो? ओके, अब जब हम लोग धागे से उस चीज को घुमा रहे हैं, ऐसा ऐसा घुमा रहे हैं, ये घूम रहा है, ओके, ऐसा ऐसा घूम रहा है। अब यहां पे पत्थर है, अब यहां पे उसको अंदर घुमा कौन रहा है? यहां पे अंदर घुमा रहा है टेंशन। वो जो स्ट्रिंग में टेंशन लग रहा है टुवर्ड्स सेंटर की तरफ, टुवर्ड्स सेंटर की तरफ जो टेंशन लग रहा है, उसी टेंशन का नाम सेंट्रीपिटल फोर्स है। कोई नया फोर्स नहीं है सेंट्रीपिटल फोर्स। ऐसा कोई भी फोर्स जो अंदर की तरफ लग रहा हो, ऐसा कोई भी फोर्स जो अंदर की तरफ लग रहा हो, उसको नामकरण कर दो सेंट्रीपिटल फोर्स। ओके, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स है, जैसे ये सन है और अर्थ है, भाई अर्थ गोला गोला घूमता है ना सन के, अब वो घूम रहा है, सर्कुलर मोशन कर रहा है, मतलब वहां पे कोई होगा जो सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा होगा। कौन है वहां पे? Gravitational force. तो वहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स ही बन जाता है सेंट्रीपिटल फोर्स। सेंट्रीपिटल फोर्स कोई नया फोर्स नहीं है, ये दिमाग में डाल लो। ओके, सो यहां पे अगर मैं फॉर्मूला देखने जाऊं सेंट्रीपिटल का, क्या ही फॉर्मूला मिलेगा मेरे को? फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स का फॉर्मूला होता है F is equals to mass into acceleration. Centripetal acceleration लगेगा कि नहीं लगेगा? तो क्या आ जाएगा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन? अभी थोड़ी देर पहले देखा, that is m v square by r. This is nothing but a centripetal force. Okay, यहां पे क्या आ जाता है? सेंट्रीपिटल फोर्स आ जाता है। ओके, ये है सेंट्रीपिटल फोर्स।
अब यहां पे बहुत जगह माइनस लिखा होता है, ओके, माइनस क्यों लिखा होता है मैंने बताया, यहां पे जो एक्सेलरेशन है और जो रेडियस वेक्टर है वो अपोजिट डायरेक्शन में रहते हैं, इसलिए यहां पे माइनस आ जाता है। ओके, मतलब मेरा रेडियस वेक्टर कहां पे काम कर रहा है, टुवर्ड्स आउटवर्ड, और एक्सेलरेशन कहां पे काम कर रहा है, टुवर्ड्स इनवर्ड, इसलिए यहां पे ये माइनस साइन आता है, और कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है, देखो सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल पे पूरा का पूरा एक वीडियो बनाया मैंने, मतलब अगर देखने जाओ तो ये इतना बड़ा टॉपिक है कि इसके ऊपर एक पूरा का पूरा वीडियो बन सकता है, बट यहां पे फिलहाल हमको थोड़ा बेसिक समझना है तो इसलिए हम लोग बेसिक समझ के छोड़ दे रहे हैं। देखो centrifugal force is the pseudo force, okay, centrifugal force is the pseudo force, ये एक सूडो फोर्स की कहानी है और हर जगह प्रेजेंट होगी, हर जगह प्रेजेंट होगी जहां पे सर्कुलर मोशन होगा, जहां पे सर्कुलर मोशन होगा। अब हमारे दिमाग में ऐसा आता है कि जहां पे सर्कुलर मोशन होगा वहां पे pseudo force, centrifugal force present होगा क्या? यस, बट कंडीशन ये है कि हमको वो ऑब्जर्वर को उस बॉडी पे रखना पड़ेगा। ओके, उस ऑब्जर्वर को उस बॉडी पे रखना पड़ेगा। मान लो कि अगर मैं फैन घूम रहा है, तुम लोग के सबके घर पे फैन होगा, अब फैन ऊपर घूम रहा है, अब फैन को अगर मैं ऑब्जर्व करूंगा तो फैन कैसे गोला गोला घूम रहा है, अब गोला गोला घूम रहा है, इसका मतलब क्या है कि उसके ऊपर सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है। क्यों? क्योंकि during the circular motion, during the circular motion एक कंपलसरी फोर्स आता है, that is the centripetal force. अब क्या करो, जस्ट इमेजिन योरसेल्फ, तुम उस फैन के ब्लेड पे बैठ जाओ। अब जैसे ही तुम उस फैन के ब्लेड पे बैठ जाओगे और जब वो फैन चालू होगा तो मेरे को बताओ तुम अंदर जाओगे कि बाहर जाओगे? चलो सब लोग फटाफट फटाफट कमेंट करो। ओके, तुम फैन पे, अभी तक फैन को तुम लोग बाहर से देख रहे थे, बहुत अच्छा लग रहा था, अब फैन के ऊपर बैठ जाओ। ओके, या फिर तुम लोग ने बचपन में किया है ना, फैन के ऊपर फूल सजा के बटन चालू किया है, तो फूल कहां जाते हैं, अंदर की तरफ जाते हैं कि बाहर की तरफ जाते हैं, जरा बताओ तो। अब सबका आंसर आएगा सर बाहर की तरफ, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ। क्यों? अब सेंट्रीपिटल फोर्स कहां गया? ओके, सो ये याद रखो कि रेफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम लोग बाहर से खड़े होके किसी सर्कुलर मोशन को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो वहां पे कहानी आती है सेंट्रीपिटल फोर्स की। बट अगर ऑब्जर्वर खुद उस बॉडी पे बैठ जाए, ऑब्जर्वर खुद उस बॉडी पे बैठ जाए जहां पे सर्कुलर मोशन हो रहा है, तो वहां पे कहानी आ जाएगी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की। देखो दोनों कोई डिफरेंस नहीं है, लगभग सेम ही है दोनों। ओके, बात है कहां का, रेफरेंस का। ओके, बात है रेफरेंस का कि भाई वो रेफरेंस कैसा ले रहा है, वो बॉडी के बाहर है कि खुद बॉडी पे बैठा हुआ है। ओके, क्लियर बात समझ आ रहा है? जस्ट इमेजिन, सेम वही चीज इमेजिन करते हैं हम लोग ने, जैसे बोला कि मान लो एक पत्थर ले लो, उसको बांध दो एक रस्सी से और गोला गोला घुमाओ उसको। अब जब तक हम लोग बाहर से देखेंगे इसको, जब तक बाहर से देखेंगे, बाहर से देखने में बहुत अच्छा लगेगा, भाई सर्कुलर मोशन हो रहा है मतलब सेंट्रीपिटल फोर्स होगा। बट अगर इसी इंसान को मैं इसके ऊपर बैठा दूं, इसी इंसान को अगर मैं इसके ऊपर बैठा दूं और बैठाने के बाद, बैठाने के बाद जब ये गोला गोला घूमे तो ये बाहर की तरफ एक फोर्स फील करेगा ना, तो अब ये फटाक से बोलेगा ना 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 ना, अंदर की तरफ फोर्स नहीं लग रहा है, बाहर की तरफ फोर्स लग रहा है, फटाक से बोल देगा वो, फटाक से बोल देगा। इसका मतलब यह है कि यहां पे ऑब्जर्व, ऑब्जर्वर जो है उसके रेफरेंस के हिसाब से फोर्स चेंज हो रहा है, उसके रेफरेंस के हिसाब से। Okay, so centrifugal force is nothing but ये तब तक नहीं आएगा जब तक ऑब्जर्वर खुद उसके ऊपर नहीं जाता। ओके, ये बाहर से खड़े होकर कोई नहीं बोल सकता कि भाई इसके ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है, ना ना ना, ऑब्जर्वर को उसके ऊपर जाना पड़ेगा तब वो बोल सकता है कि इसके ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है? The net force acting towards outward, the net force, the net force acting towards outward. Okay, जो नेट फोर्स है जो बाहर की तरफ लग रहा है, that is nothing but a centrifugal force. Formula क्या होगा? सेम फॉर्मूला जो मैंने बताया ना, सेम फॉर्मूला, ये जो फॉर्मूला हम लोग ने यहां पे देखा that is m v square by r. Okay, अब इसको एक और फॉर्मूला लिख सकते हैं, एक्सेलरेशन का मेरे पास एक और फॉर्मूला था जैसे एम ओमेगा स्क्वायर आर, तो ये दोनों फॉर्मूला सेम है, एक लीनियर वेलोसिटी के टर्म में है और एक एंगुलर वेलोसिटी के टर्म में है। यहां पे भी दो फॉर्मूले बन जाएंगे अगर देखने जाओ तो, F is equals to m omega square r, बस यहां पे माइनस होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? यहां पे माइनस नहीं होता है, क्यों नहीं होता है? क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहां काम करता है? अवे फ्रॉम द सेंटर, और रे-, रेडियस वेक्टर कहां पे काम करता है? अवे फ्रॉम द सेंटर। दोनों भाई अवे हैं तो दोनों सेम डायरेक्शन में है, इसलिए। क्लियर, समझ में आया सेंट्रीपिटल फोर्स, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स? और ज्यादा डिटेल में अगर पढ़ना है तो ऑलरेडी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का रोटेशनल डायनामिक्स का वीडियो हमारे पास प-, पड़ा हुआ है, वहां पे जाओ, वहां पे सेंट्रीफ्यूगल और सेंट्रीपिटल फोर्स देखो और वहां पे तुम लोग पढ़ सकते हो और डिटेल में। हम लोग का पूरा एक, पूरा एक अक्खा लेक्चर इसके ऊपर डेडिकेटेड है। ओके, चलो अब इसका इस्तेमाल करते हुए अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग निकालेंगे कोनिकल पेंडुलम। तो what is conical pendulum, क्या होता है कोनिकल पेंडुलम? देखो दे-, आ, तुम लोगों ने सिंपल पेंडुलम सुना होगा, टू एंड फ्रो मोशन करने वाला, ये this is nothing but a simple pendulum. Conical pendulum क्या होता है? कोनिकल पेंडुलम ऐसा ऐसा गोला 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 घूमता है, मतलब उसके जो बॉब है, उसका जो नीचे बॉब जो, अ, बॉल लगा होता है ना, जो सॉलिड होता है, उसको हम लोग बॉब बोलते हैं। तो जो बॉब है वो हॉरिजॉन्टल सर्कल डिस्क्राइब करता है। क्या डिस्क्राइब करता है? हॉरिजॉन्टल सर्कल डिस्क्राइब करता है। ओके, तो यहां पे देखो, यहां पे हमको क्या देखना है, what will be the time period. यहां पे एक्चुअल में हमको निकालना है टाइम पीरियड कि भाई उस बॉब को, उस बॉब को गोला घूमने के लिए कितना टाइम लगेगा। ये ऑलरेडी ट्वेल्थ में भी ये सेम डेरिवेशन है और इलेवेंथ में भी ये सेम डेरिवेशन है, तो यहां पे सीख लोगे तो ट्वेल्थ में तुमको बहुत आसानी होगी। तो कैसे निकालेंगे, मान लो यहां पे थोड़ा सा, अ, वेट देख लेते हैं, वहां, यहां पे थोड़ा सा फोर्सेस देख लेते हैं कहां कहां एक्ट कर रहा है। तो ये बॉब है, बॉब का वेट कहां पे एक्ट करेगा, नीचे की तरफ एमजी। टेंशन कहां एक्ट करेगा, along the string, away from the body. Always remember, दिमाग में एक चीज फिट कर लो भाई, टेंशन हमेशा अवे फ्रॉम द बॉडी होता है, हमेशा अवे फ्रॉम द बॉडी काम करता है हमेशा। ओके, सो यहां पे देखो टेंशन यहां पे एक्ट करेगा, This is nothing but theta, theta is called as semiconical angle. इसको क्या बोलते हैं? सेमीकोनिकल एंगल। तो अगर ये दोनों देखोगे तो ये दोनों थीटा होगा, अल्टरनेट एंगल बनेंगे, हाँ या ना? अभी अल्टरनेट एंगल बन रहे हैं तो क्या मैं बोल सकता हूं, ये अगर टेंशन है तो टेंशन जिसके साथ थीटा अटैच है that become T cos theta. भाई जिसके साथ थीटा अटैच होता है वो कॉस कंपोनेंट होता है। ये क्या हो जाएगा? टी साइन थीटा। जिसके साथ थीटा अटैच नहीं होता वो साइन कंपोनेंट। ये हो जाएगा मेरा कॉस कंपोनेंट, ये हो जाएगा मेरा साइन कंपोनेंट। अब देखो अंदर की तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है, अंदर की तरफ फोर्स लग रहा है टी साइन थीटा, मतलब यही टी साइन थीटा को हम लोग नाम दे देंगे सेंट्रीपिटल फोर्स। यस और नो? तो यहां पे क्या होगा देखो जरा, so the necessary the necessary centripetal the necessary centripetal force is provided by, कौन प्रोवाइड कर रहा है जरा देखो तो, is provided by T sine theta, हाँ या ना? देखो जरा ध्यान से, ध्यान से देखो, मिस मत करना। टी साइन थीटा कहां पे लग रहा है? अंदर की तरफ, और अंदर की तरफ लगने वाले फोर्स को ही मैंने बताया था क्या नाम दे देना है, जो अंदर की तरफ फोर्स लग रहा है उसको ही नाम दे दो, क्या नाम दे दो? सेंट्रीपिटल। तो यहां पे मैं बोल सकता हूं ना T sine theta, T sine theta बराबर हो जाएगा किससे साथ? M V square by R के साथ, हाँ या ना? भाई बराबर हो जाएगा M V square by R के साथ। ओके, या फिर मैं ओमेगा का फॉर्मूला लिखना चाहूं तो ओमेगा का फॉर्मूला ओमेगा के टर्म में लिख सकता हूं, तो क्या हो जाएगा एम ओमेगा स्क्वायर आर, हाँ या ना? अब देखो वेट, वेट किससे बैलेंस्ड हो रहा है? वेट नीचे की तरफ एक्ट हो रहा है एमजी और टी कॉस थीटा ऊपर, तो weight is balanced by, weight is balanced by किससे हो रहा है? टी कॉस थीटा से। तो क्या मिलेगा? टी कॉस थीटा बराबर हो जाएगा एमजी से, हाँ या ना? दोनों को डिवाइड कर दो, देखो मान लो इसको इक्वेशन नंबर वन नाम दे दो और इसको इक्वेशन नंबर टू नाम दे दो, दोनों को डिवाइड करो क्या मिलेगा? तो T sine theta LHS LHS के साथ डिवाइड हो। देखो ये सब चीजें अब नहीं बताने जाऊंगा, अब ये सब चीजें दिमाग में डाल लो कि एलएचएस एलएचएस के साथ डिवाइड होता है, आरएचएस आरएचएस के साथ डिवाइड होता है। ओके, ये हर बार नहीं बोलने जाऊंगा। अब अपने आप को मैंने बताया ना, सेल्फ लर्निंग बनना चालू करो। जितना तुम लोग खुद से सेल्फ लर्न करोगे उतना तुमको इलेवन ट्वेल्थ में जाके और ज्यादा फायदा होने वाला है। ओके, अगर तुम लोग छोटी छोटी चीज के लिए किसी पे डिपेंडेंट रहोगे तो वो तुमको नुकसान करेगा। तो जितना तुम लोग सेल्फ लर्निंग सीखोगे ना, that is advantage for you. Okay, याद रखना ये तुम्हारे काम आएगा। सो, यहां पे डिवाइड करो तो T sine theta divide by T cos theta is equals to, यहां पे देखो M V M omega square by M G, हाँ या ना? यहां पे देखो एम से एम मर गया, टी से टी चला गया, sine by cos, sine by cos क्या होता है? साइन बाय कॉस होता है टैन, तो यहां पे आ जाएगा टैन थीटा बराबर क्या हो जाएगा? बराबर हो जाएगा omega square R by G, हाँ या ना? समझ में आ रहा है? अब ये जी को इधर भेज दो, आर को नीचे भेज दो, तो क्या मिलेगा? देयरफॉर ओमेगा स्क्वायर बराबर हो जाएगा जी Tan theta divide by R, हाँ या ना भाई? ओमेगा स्क्वायर बराबर हो जाएगा G tan theta by R. अब जरा आर देखो, रेडियस देखो, ये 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 वाला रेडियस है, ध्यान से समझो, ये जो पार्ट है ना, दिस इज योर रेडियस, ये जो पार्ट है ये वाला, ये वाला, ये पूरा ये है, that is your length, length of the string. तो क्या मैं बोल सकता हूं अगर ये थीटा है तो थीटा का एडजेसेंट साइड हमेशा होता है कॉस, तो ये बन जाएगा एल कॉस थीटा, और अपोजिट साइड हमेशा क्या होता है साइन, नथिंग बट तो ये हो जाएगा आर बराबर हो जाएगा एल साइन थीटा के, है ना। ऑलवेज रिमेंबर, अगर एक ट्रायंगल है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो अगर ये हाइपोटेनस है, मान लो ये हाइपो है तुम्हारा, तो अगर ये थीटा है तो थीटा के जो एडजेसेंट होगा वो हमेशा हाइपो का कॉस होगा, हाइपो का कॉस होगा, ये दिमाग में बैठा लो। और जो अपोजिट वाला होगा वो हमेशा हाइपो का साइन होगा। ये सब चीजें तुमको बहुत काम आने वाली है जब तुम लोग एंट्रेंस के लिए प्रिपेयर करोगे, ये सब चीजें बहुत काम आएंगी। ओके, बार बार डायरेक्टली पूरा ट्रायंगल एज्यूम करने नहीं बैठना है हमको। Clear everyone? सो यहां से मेरे को आर क्या मिलेगा, देखो मेरे को आर मिलेगा एल साइन थीटा, तो यहां पे चिपका दो एल साइन थीटा, देखो क्या मिलेगा, so omega square is equals to G tan theta by L sine theta, हाँ या ना, बराबर। अब यहां से क्या मैं टैन को पुट करता सकता हूं साइन बाय कॉस, हाँ या ना भाई, टैन को यहां पे पुट किया जा सकता है, तो टैन को जरा पुट करो, क्या मिलेगा देखो जरा, एक इसको ऊपर करना है, अभी देखो कैसे ये ऊपर चला गया, बस। ओके, अब यहां पे देखो, तो यहां पे क्या हो जाएगा देखो जरा, omega square is equals to G sine theta by cos theta whole divide by L sine theta, हाँ है ना, बराबर। क्या हो जाएगा देखो जरा, sine theta sine theta cancel, cos नीचे आ जाएगा, क्या मिलेगा omega square is equals to G by L cos theta. Omega square से स्क्वायर उधर चला जाएगा, क्या मिलेगा देखो जरा, that become under root G by L cos theta. Omega को हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं देखो, टाइम पीरियड का फॉर्मूला मेरे को पता है, that is two pi by omega, मिल गया ना भाई, टू पाई बाय ओमेगा हमको पता है। ओमेगा सब्स्टिट्यूट कर दो, सब्स्टिट्यूट करोगे क्या मिलेगा, टाइम मिल जाएगा मेरे को टू पाई अंडर रूट। जब ओमेगा पुट करोगे, ओमेगा डिनोमिनेटर में है, तो जब इसको पुट करोगे न्यूमिनेटर में आएगा तो उल्टा हो जाएगा, that is L cos theta by G, that is L cos theta by G. तो time is equals to two pi L cos theta by G. This is nothing but a conical pendulum का टाइम। ओके, अगर मैं cos थीटा को बहुत छोटा कर देता हूं, बहुत छोटा कर देता हूं, तो that become a simple pendulum, और उस टाइम मेरा जो टाइम पीरियड आएगा that is two pi under root L by G. यहां पे देखो, अगर मैं इसी चीज को बहुत छोटा कर देता हूं, ये एंगल को बहुत छोटा कर देता हूं, बहुत छोटा कर देता हूं, तो बहुत छोटा कर दूंगा तो वो बिहेव करेगा as a simple pendulum, and which is nothing but a simple pendulum. वो सिंपल पेंडुलम का टाइम पीरियड हो जाएगा हमारे लिए। क्लियर, बात समझ में आया सबको?
इसको थोड़ा सा छोटा करके अब एक ही फ्रेम में आ गया सब। क्लियर, समझ में आया डेरिवेशन कैसे किया हम लोग ने एवरीवन, पक्का? ओके, सो एक ही एप्लीकेशन है 11th में, हमको एक ही एप्लीकेशन है, बाकी जो एप्लीकेशन है वो हमको 12th में जाके है। Okay, so here we have completed your topic which is nothing but a motion in a plane. Okay, so हम लोग ने थर्ड चैप्टर भी कंप्लीट कर लिया है। फटाफट पढ़ो, फटाफट नोट्स बनाओ अपने खुद के, ओके, और बेहतरीन स्कोर करो मार्क्स में। ओके, क्लियर एवरीवन? सो अगर वीडियो यहां तक देख लिया है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे अगर तुम लोग फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, और अगर कुछ भी डाउट है तो ऑब्वियसली तुम लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। ओके, अगर कुछ पर्सनल डाउट है, कुछ डिस्कशन करना चाहते हो तो मुझको Instagram पे डीएम भी कर सकते हो। तुम्हारे पास ऑलरेडी मेरा Instagram आईडी है, अगर नहीं है तो यहां पे देख लो, आई संजीव अंडरस्कोर, यहां पे कोई भी डिस्कशन हम लोग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.